तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही channel study with HEMENDRA YouTube channel पर। तो आज हम एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे कि नई कविता की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो सबसे पहले यह जानना आवश्यक है कि परीक्षा में किस प्रकार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए, परीक्षा में ऐसा आता है कि नई कविता के प्रमुख विशेषताएं एवं उनके प्रमुख कवियों एवं उनकी रचनाओं के नाम लिखिए। या तो सीधा यही आ जाएगा कि नई कविता की कोई चार प्रमुख विशेषताएं लिखिए, या फिर आ जाएगा कि दो कोई दो विशेषताएं लिखते हुए दो कवियों के नाम एवं उनकी रचनाएं लिखिए। तो किसी भी प्रकार आए आपको चार विशेषताएं याद होनी चाहिए और चार कवियों के नाम और उनकी रचनाएं याद होनी चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में देखेंगे कि नई कविता की प्रमुख विशेषता और प्रमुख कवियों के नाम। तो सबसे पहले नई कविता की क्या, नई कविता है क्या? तो प्रयोगवादी कविता के आगे का दौर नई कविता के रूप में उभरा है। जो प्रयोगवादी कविता थी उसके आगे का जो दौर था वह नई कविता के रूप में उभरा है। नई कविता स्वतंत्रता के बाद लिखी गई है। वह कविता है जिसमें नवीन भावबोध और नए मूल और नया शिल्प विधान है। सब मतलब नवीन है, इसलिए इसे नई कविता का नाम दिया गया है। अब देखते हैं इनकी विशेषताएं। तो पहली विशेषता है लघुवाद की प्रतिष्ठा। तो मानव जीवन को महत्वपूर्ण मानकर उसे अर्धपूर्ण दृष्टि प्रदान किया। तो नई कविता में मानव बात की प्रतिष्ठा है। सेकंड है प्रयोगों में नवीनता। तो इस युग के कवियों ने नए नए भावों को नए नए शिल्प विधानों में प्रस्तुत किया है, यानी कि हर चीज़ को नए ढंग से प्रस्तुत किया है। तीसरा पॉइंट है अनुभूतियों का वास्तविक चित्रण। तो क्या इस युग के कवियों ने मानव व समाज दोनों की अनुभूतियों का सच्चाई के साथ चित्रण किया है, यानी कि कोई बढ़ा चढ़ाकर चित्रण नहीं किया, जो था वही सच्चाई के साथ चित्रण किया है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट है व्यंग्य प्रधान रचनाएं। तो इस काल के कवियों ने मानव जीवन की विसंगतियों, विकृतियों एवं अनैतिकतावादी मान्यताओं पर व्यंग्य रचनाएं लिखी।
दोस्तों अब देखते हैं नई कविता के प्रमुख कवि। तो सबसे पहले हैं भवानी प्रसाद मिश्र। तो इनकी रचनाएं सन्नाटा, गीत फरोश। फिर है दुष्यंत कुमार, इनकी रचनाएं सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे। फिर है श्रीकांत वर्मा, इनका है मगध माया दर्पण। फिर है नरेश मेहता, इनकी है उत्सव बोलने दो चीड़ को। तो यही हैं नई कविता के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। तो आपको कम से कम चार कवि तो याद करने ही हैं और चार रचनाएं याद करनी है। ठीक है दोस्तों, प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि नई कविता के प्रमुख चार कवियों और एवं उनकी रचनाएं लिखिए। तो आपको हर तरीके से तैयार रहना है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि हम ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद दोस्तों।